Hello everyone, welcome to Exam Mail YouTube channel. And in this video we are going to discuss about 20 multiple type question which will be asked in board exam 2024. तो आज इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं 20 क्वेश्चन जो कि मल्टीपल होंगे, इसलिए बिल्कुल अपनी कॉपी और पेन लेकर के बैठिए आराम से। और इस पूरे वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं 20 क्वेश्चन, जैसा कि मैं आपको कई बार बता चुका हूँ। आइए वीडियो की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले ये जानते हैं कि जो स्पेशल वीडियो है वो यूपी बोर्ड वालों के लिए केवल है, इंग्लिश स्पेशल है जिसमें हम एमसी को डिस्कस करने वाले हैं। पेपर से संबंधित सभी प्रकार के प्रश्न पूछे जाएंगे। सबसे बड़ी चीज़ क्या है इस अपडेट की कि हमें ये जो डिस्कशन मिलेगा वो दोनों लैंग्वेज में मिलेगा, हिंदी और इंग्लिश दोनों में, विद एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन। साथ ही साथ इसकी PDF भी अवेलेबल होगी TELEGRAM CHANNEL पे, जिसका लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। और सबसे बड़ी चीज़ क्या है कि इसमें हम शामिल करेंगे LITERATUREGRAMMAR और VOCABS, तीनों पोर्शन, है ना। जैसा कि पिछले एक वीडियो में मैं डिस्कस कर चुका हूं कि जो अभी बोर्ड एग्जाम हो रहे हैं उसमें ग्रामर के साथ साथ वोकैब का भी थोड़ा बहुत रोल अब देखने को मिल सकता है, जैसे वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन से आपको मिल सकता है और, अ, फ्रेजल वर्ब से। तो इन दोनों टॉपिक से रिलेटेड MCQ भी हमने इस वीडियो में डिस्कस किए हुए हैं। और सबसे पहले अगर आगे बढ़ें तो जानने की आवश्यकता है कि ये जो वीडियो सीरीज है वो लगातार चलने वाली है, जिसका ये पार्ट वन है, है ना, प्रैक्टिस वन है ये, और इसका प्रैक्टिस टू थ्री जितना पॉसिबल हो सकेगा मैं कोशिश करूंगा कि जल्द से जल्द अपलोड हो जाए, ताकि आप लोगों को जो बोर्ड एग्जाम 2024 में शामिल होना है उसके लिए ये बेनिफिशियल साबित हो। तो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं question number one, we have to look dash the case. There are four option, यहाँ पर आप चार ऑप्शन देख पा रहे हैं, at, into, in and after. अब इसी प्रकार के कुछ क्वेश्चन जो आपके बोर्ड एग्जाम में पूछे जाएंगे और आपको बस यहाँ पे आंसर बताना होगा कि कौन सा आंसर यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट है। तो लुक के साथ या तो एट, इनटू, इन या आफ्टर, चारों में से कौन सा ऑप्शन सही होगा आप कमेंट करके जरूर बताएंगे। फिलहाल मैं इसको डिस्कस करते हुए आगे बढ़ता हूँ। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो है बी, लुक इनटू। देखिए लुक इनटू का मतलब होता है किसी केस में, किसी मामले में इन्वेस्टिगेट करना। आइए थोड़ा इसको डिटेल समझते हैं। अब यहाँ पर अगर हम बात करें तो हम देखेंगे कुछ एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन है उसी क्वेश्चन के बारे में। लुक एट जो वर्ड है उसका प्रयोग होता है कंसिडरेशन के लिए, ऑब्जर्वेशन के लिए, यानी जब हम किसी चीज को बहुत ध्यान से देखते हैं तो हमें वहां पर लुक के साथ क्या लगाना पड़ता है, एट। ठीक, अगर हम आगे बात करें तो लुक के साथ आफ्टर भी आता है। लुक के साथ आफ्टर जब आता है तो इसका जो मीनिंग है वो हो जाता है टू टेक केयर, यानी देखभाल करना। ठीक है, और साथ ही साथ अगर आप लुक के साथ इनटू लगाते हैं तो इसका मतलब हो जाता है इन्वेस्टिगेट समथिंग, किसी चीज में इन्वेस्टिगेट करना, जांच करना। तो लुक एट, लुक आफ्टर और लुक इनटू का मतलब आपको समझ में आ गया होगा। आइए कुछ एग्जांपल्स इसको समझने की कोशिश करते हैं। यहाँ दिया है I don't have time to look at the paper, मतलब क्या है कि मेरे पास पेपर को देखने का, उसको ऑब्जर्व करने का टाइम नहीं है। तो यहाँ पर आप लुक के साथ क्या इस्तेमाल करेंगे, एट इस्तेमाल करेंगे। ठीक है, जब किसी चीज को ध्यान से देखने की बात आती है तो लुक के साथ क्या लगाते हैं, एट लगाते हैं। सेकेंड एग्जांपल समझते हैं। We must look after our kids during this pandemic. कह रहा है कि इस महामारी के दौरान हमें अपने बच्चों की देखभाल करनी चाहिए। तो यहाँ जो लुक के साथ आफ्टर लगा हुआ है, इसका मतलब होता है देखभाल करना, to take care. Got it. अगला एग्जांपल है the police looked into his business dealing, यानी जो बिजनेस की डील हो रही थी उसमें पुलिस जो है इन्वेस्टिगेट कर रही है। इस केस में हमें लुक के साथ क्या लगाना पड़ेगा, इनटू। आई होप ये चीज आपको क्लियर हो गई होगी। फिर भी कोई डाउट रह जाता है तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। Let's move on next question. तो जो सेकंड क्वेश्चन है यहाँ पे, वहां पर हम डिस्कस करते हैं। सेकंड क्वेश्चन देख रहे हैं आप, लिखा हुआ है have you dash my cap. There are four option, चार ऑप्शन है यहाँ पे, wear, wears, worn and wore. अब आप जानते हैं कि जो हैव वर्ड है ये कौन से टेंस से रिलेटेड है, प्रेजेंट परफेक्ट से। और हैव के साथ वर्ब की कौन सी फॉर्म आएगी, थर्ड फॉर्म। तो वियर जो है करेक्ट ऑप्शन नहीं है, वियर्स करेक्ट ऑप्शन नहीं है, वॉर करेक्ट ऑप्शन नहीं है, तो करेक्ट ऑप्शन क्या है, सी, वॉर्न। क्योंकि अगर आप वियर की बात करें तो first form wear, second form wore और थर्ड फॉर्म वॉर्न होता है। So the correct option is C. I hope ये क्लियर होगा। थर्ड क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो जो थर्ड क्वेश्चन है वो कुछ इस तरह से है, why did they dash your football. There are four option again, चार ऑप्शन आपके सामने है। यहाँ आपको लगाना है हैव, हैज, हैड या नन ऑफ these, इनमें से कोई नहीं। ठीक, तो यहाँ पर अगर आप ध्यान से देखें तो यहाँ लगा हुआ है डिड, और ये जो डिड है वो पास्ट इंडेफिनिट टेंस में प्रयोग किया जाता है और डिड के साथ हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है। अगर हम इस क्वेश्चन का आंसर ढूंढने की कोशिश करें तो क्या ये हैव हो सकता है, हैज हो सकता है, हैड हो सकता है? देखिए हैज नहीं होगा, ठीक, हैड नहीं होगा क्योंकि वो थर्ड फॉर्म है, तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा हैव. ए आपका बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। आई होप कि ये बात आपको क्लियर हो गई होगी। ठीक है, हैज क्यों नहीं होगा, इसका रीजन ये है कि जो हैज जो है वो कंसिडर किया जाता है वर्ब की फिफ्थ फॉर्म के अंतर्गत। ठीक, मतलब कह सकते हैं जैसे रीड होता है, रीड फर्स्ट फॉर्म है, फिर रीड सेकेंड फॉर्म है और रीड थर्ड फॉर्म है, लेकिन रीड्स जो है, रीड्स जिसमें यस लगा होता है उसको हम कंसिडर करते हैं as a fifth form of verb. तो यहाँ जो हैज ऑप्शन नहीं होगा, करेक्ट ऑप्शन होगा have, because we need first form of verb. तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा हैव। ठीक, आई होप क्लियर हो गया होगा। क्वेश्चन नंबर फोर की अगर हम बात करें तो क्वेश्चन नंबर फोर कुछ इस तरह से है, we are going to enter dash the temple to know more about it. अब इसके साथ भी वही चार ऑप्शन है, इनटू है, टू है, इन है और नन ऑफ these. तो करेक्ट ऑप्शन क्या हो सकता है? इनटू, टू या इन या नन ऑफ these. Actual इसका जो आंसर है वो हमें ये समझना पड़ेगा, जो इंटर वर्ब है, इंटर वर्ब के साथ हमें किसी भी प्रकार के वर्ब की जरूरत नहीं है। इंटर के साथ इनटू लगता है, बट वो एक अलग केस है जिसे मैं एक अलग वीडियो में जब मैं प्रीपोजिशन पर वीडियो बनाऊंगा तो उस केस में मैं इसके डिटेल में डिस्कस करूंगा। लेकिन फिलहाल यहाँ जो करेक्ट ऑप्शन है वो हो जाएगा डी, यानी इंटर के साथ हम किसी भी प्रकार के प्रीपोजिशन का प्रयोग नहीं करते हैं। So correct option is D. Next question अगर हम डिस्कस करें तो जो अगला क्वेश्चन है question number five, he is blind dash one eye. There are four option, of, from, in और बाय। यहाँ पर चार ऑप्शन है। इसमें से जो करेक्ट ऑप्शन है वो आप कमेंट में जरूर बताइएगा। मैं इस क्वेश्चन को आपके लिए छोड़ रहा हूँ, इस क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट बॉक्स में बताएंगे, ठीक। और अगले वीडियो में मैं ये क्वेश्चन डिटेल में डिस्कस कर दूंगा, लेकिन फिलहाल ये मैं आपके लिए छोड़ रहा हूँ, आप इसका आंसर जरूर कमेंट बॉक्स में बताइएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स की ओर मूव करते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स जो है अब वोकैब से रिलेटेड होगा, क्योंकि अभी तक हम ग्रामर पे चर्चा कर रहे थे। तो यहाँ जो क्वेश्चन है वो लिखा हुआ है a person who is trained to travel in spacecraft. कह रहा है कि एक पर्सन जिसको ट्रेंड किया गया हो, प्रशिक्षित किया गया हो अंतरिक्ष यान में जाने के लिए, यानी कह सकते हैं अंतरिक्ष यात्री, उसको हम क्या कह सकते हैं? एंकर कह सकते हैं, कोरियोग्राफर कह सकते हैं, एस्ट्रोनॉट कह सकते हैं या फिर सॉफर कह सकते हैं। तो जो इसका करेक्ट ऑप्शन है वो है एस्ट्रोनॉट, क्योंकि एस्ट्रोनॉट का मतलब होता है अंतरिक्ष यात्री, है ना। एंकर नहीं हो सकता है क्योंकि एंकर मतलब आप जानते हैं संचालक होता है, कोरियोग्राफर भी आप जानते हैं, इसका मतलब होता है डांस सिखाने वाला, सफर का मतलब होता है, अ, ड्राइवर, है ना, चालक। तो I hope कि ये बात क्लियर हो गई होगी। इसका जो सही आंसर वो क्या है? सी। अब ये जो क्वेश्चन है वो वोकैब से है, इसको बोलते हैं वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन, यानी अनेक शब्दों के लिए एक शब्द। जैसा आप हिंदी में पढ़ते हैं कि जिस, अ, चीज को जीतना कठिन हो उसको दुर्जेय बोलते हैं, है ना, या फिर जहां पर, अ, पहुंचना कठिन हो उसको हम बोलते हैं दुर्गम। उसी प्रकार इंग्लिश में भी कुछ ऐसे वर्ड होते हैं जो वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन के रूप में प्रयोग किए जाते हैं, है ना। आइए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन अगर हम डिस्कस करें तो क्वेश्चन नंबर सेवन है find out the misspelled word. एक क्वेश्चन इससे जरूर मिलेगा बोर्ड एग्जाम में, है ना। एक क्वेश्चन वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन से और एक मिस स्पेल्ड से। So there are four option again. अगर आप बात करें तो यहाँ लिखा है कार्टोग्राफर, म्यूजियम, क्रिमेटोरियम और यहाँ रिलीजियस। अगर आप ध्यान से चीज़ों को समझ पाएँ तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो हो जाएगा डी, क्योंकि रिलीजियस की स्पेलिंग यहाँ पे गलत है। R E L I G I O U S होता है, यहाँ पे ई नहीं होगा, आई होगा, ठीक है। I hope कि ये बात क्लियर हो गई होगी। तो एक क्वेश्चन मिस स्पेल्ड वर्ड से जरूर पेपर में आएगा, ये बात क्लियर है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर एट देखते हैं।
क्वेश्चन नंबर एट की अगर बात करें तो ये कह रहा है rearrange the following word cluster to make a meaningful sentence. अब ये जानते हैं ये जो क्वेश्चन है वो रिलेटेड है रीऑर्डरिंग से। अब कुछ क्वेश्चन इस तरह से है, your cruel this action did perform why. यहाँ पर सबसे लास्ट में लगा हुआ है क्वेश्चन मार्क और यहाँ पर आपको चार ऑप्शन दिए हुए हैं, तो चारों को अगर आप ध्यान से देखें तो ये क्वेश्चन स्टार्ट होना चाहिए किससे, वाई से, है ना। तो आप चाहें तो देख करके भी, यानी क्वेश्चन के ऑप्शन को देख करके भी आंसर निकाल सकते हैं। डिड से स्टार्ट होगा? बिल्कुल नहीं होगा। क्या ये दिस से स्टार्ट होगा? बिल्कुल नहीं होगा, यानी ये भी ऑप्शन नहीं हो सकता है। वाई देखते हैं इसको, लास्ट में डी जो है वो दिस से स्टार्ट होगा? बिल्कुल नहीं। तो करेक्ट ऑप्शन क्या है इसका? सी हो जाएगा। तो पहली चीज तो यह है कि आपको जानकारी हो कि रीऑर्डरिंग क्या होते हैं, रीऑर्डरिंग कैसे करते हैं, यानी सेंटेंस की जानकारी हो। और अगर नहीं है तो भी आप क्वेश्चन को देखते हुए जो उसके ऑप्शन है उस पर थोड़ा सा एनालिसिस करेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि इसका करेक्ट ऑप्शन कौन सा होगा। ठीक, <coughs> आई होप कि ये बात क्लियर है। क्वेश्चन नंबर नाइन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन की अगर बात करें तो यहाँ दिया है why should Amanda not eat chocolate. आपको क्लियर हो गया होगा, ये पोएम से क्वेश्चन है, पोएट्री से। यहाँ पर भी चार ऑप्शन है। सबसे पहली चीज ये कि आप जो भी चैप्टर आपकी किताब में दिए गए हैं प्रोज पोएट्री और सप्लीमेंट्री से रिलेटेड, उसकी मीनिंग्स और सेंटेंस का जो मीनिंग है वो थोड़ा बहुत आपको आना चाहिए, ये थोड़ा सा जरूरी है, नहीं तो फिर आप क्वेश्चन ही नहीं समझ पाएंगे तो आंसर कहाँ से देंगे। तो क्वेश्चन ये कह रहा है why should Amanda not eat chocolate, Amanda को जो है चॉकलेट नहीं खाना चाहिए। तो अगर आपने इस चैप्टर को ध्यान से पढ़ा हुआ है, जो कि पढ़ने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, तो इसका जो सही ऑप्शन हो जाएगा <coughs> वो हो जाएगा सी। सॉरी, इसका सही ऑप्शन हो जाएगा सी। ए नहीं हो सकता क्योंकि ए है इट कॉजेज हार्ट डिजीज, यानी हृदय संबंधी बीमारी। It will damage liver, liver को डैमेज कर देगा। और डी है इट कॉज कैंसर, कैंसर की बीमारी। तो इससे रिलेटेड नहीं था, इसका मतलब था इट कॉजेज एक्ने, ये जो मुहासे हैं उनका कारण बन सकता है चॉकलेट खाना। ठीक है, आई होप ये बात क्लियर होगी। ये क्वेश्चन आप तभी सॉल्व कर पाएंगे जब आपके पास दो चीजें हों। पहली कि आपको कम से कम वो जो पोयम है उसका एक समरी आपके दिमाग में होना चाहिए और कुछ मीनिंग आपकी क्लियर होनी चाहिए। दोनों बातें आप दिमाग में रखेंगे। क्वेश्चन नंबर टेन की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन जो है <clears throat> वो कह रहा है what is the name of the poet of the chapter fire and ice. ये तो बिल्कुल ईजी है, अगर आपको याद होगा तो आप बिल्कुल अच्छे से कर पाएंगे। सबसे पहले है रबर फ्रॉस्ट, ये तो बिल्कुल गलत, यहाँ से थोड़ा सा स्पेलिंग मिस्टेक हो गया, ये रॉबर्ट फ्रॉस्ट होना चाहिए था, है ना, यहाँ पर स्पेलिंग थोड़ी मिस्टेक है, ये रॉबर्ट फ्रॉस्ट है, याद रखेंगे। डब्ल्यू बीट्स बिल्कुल गलत ऑप्शन, रॉबर्ट बर्न्स ये भी बिल्कुल गलत ऑप्शन, रॉबन क्लीन ये तो अमांडा के पोएट हैं। इस हिसाब से जो सही ऑप्शन है वो क्या है, ए, इसको रॉबर्ट कर लेंगे, ठीक है, रॉबर्ट फ्रॉस्ट, गॉट इट। तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा ए। अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर इलेवन जो है वो कह रहा है कि Lencho <clears throat> Wrote a letter to. अब यहाँ से जो क्वेश्चन है वो मूव करता है लिटरेचर के प्रोज सेक्शन की ओर। तो यहाँ बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन आप अच्छे से जानते हैं क्या हो जाएगा, गॉड। इस पर बहुत ज़्यादा डिस्कस करने की जरूरत नहीं है। क्वेश्चन नंबर अगर 12 की बात करें तो क्वेश्चन नंबर 12 रिलेटेड है वली नाम के एक चैप्टर से, है ना। और यहाँ पर चार ऑप्शन आपके सामने है। लिखा है Valli would be jealous to listen, this indicates Valli. कह रहा है कि वली जो है वुड बी जीलस, उसे थोड़ी ईर्ष्या होती थी, टू लिसन यानी सुन करके, यानी जो वो सुनती थी किसी चीज के बारे में तो उसे जीलस होती थी। तो पूछ रहा है कि यह किस चीज के बारे में सुनती थी, तो longing to the right bus, nature as envious person, denial to accept her situation, या फिर इंक्लिनेशन टू ट्रबल ट्रेवल्स। इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ए, क्योंकि वली जो थी उसकी इच्छा थी कि वो बस पे एक राइड करे, एक बार घूम के आए, शहर देख के आए। तो इनकी जो बातें थी उनको सुनकर उसे जिलस होता था। तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा क्या, ए। मैं फिर कह रहा हूं कि आपको दो चीजें बिल्कुल दिमाग में रखनी है, एक तो मीनिंग थोड़ी बहुत आपको आनी चाहिए और दूसरा कि सेंटेंस का जो मीनिंग है, जो अर्थ है, उसको निकालने आना चाहिए। कहानी दिमाग में बिल्कुल क्लियर होनी चाहिए, कहानी में कोई डाउट नहीं होना चाहिए, है ना। अब क्वेश्चन नंबर 13 की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर 13 की अगर बात करें तो यहाँ लिखा है why was Kisa Gautami sad, and there are four option. पहला है her all sons had died, her only son had died, she was beaten up, none of the above. I hope सभी लोग इसका आंसर जानते हैं, करेक्ट ऑप्शन है बी। आप वीडियो क्लास में जरूर बताइएगा कि कितने क्वेश्चन आपके सही हो रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 14 की अगर हम यहाँ पर बात करें, how does Nelson Mandela define the meaning of courage. Courage का मीनिंग उन्होंने कैसे डिफाइन किया है, <coughs> करेज का क्या अर्थ बताया है, तो यहाँ पर आप चार प्रकार के ऑप्शन देख सकते हैं। करेज का जो आ, सही से मीनिंग होता है वो होता है ट्रायम्फ ओवर फियर। बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन क्या है, ए है। करेज मतलब क्या होती है, हिम्मत या साहस। उसका मीनिंग बी नहीं हो सकता, सी नहीं हो सकता या फिर डी नहीं हो सकता। इसका सही मीनिंग क्या है, ट्रायम्फ ओवर फियर, यानी किस पर विजय पाना, फियर पे, डर पे। फियर का मतलब डर, है ना। अब क्वेश्चन नंबर 14 हो गया है, 15 की बात करते हैं। 15 में दिया है what was the topic of the essay written by Anne. कह रहा है कि जो एने एक एसे लिख रही थी एक टॉपिक पे जो उसके फादर ने उसको कहा था, उसका क्या टॉपिक था। और यहाँ पर पूरा ऑप्शन है, उसका टॉपिक क्या था, my diary, chatter box, letter box या इनमें से कोई नहीं। अगर आपने कहानी को अच्छे से पढ़ा हुआ है तो बिल्कुल आप आंसर जानते हैं, इसका आंसर हो जाएगा बी। बी बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है, चैटर बॉक्स, है ना। आगे डिस्कस करते हैं क्वेश्चन नंबर 16। अब यहाँ से सप्लीमेंट्री स्टार्ट हो रहा है।
Why the narrator attempt to keep Tricki as a permanent guest. अब यहाँ जो ट्रिकी वाली स्टोरी है triumph of surgery, I hope कि आप अच्छे से उस चीज़ को पढ़े होंगे। तो ये कह रहा है कि जो <clears throat> नैरेटर है, जो कहानी को बताने वाला है, वो इस बात पर जोर क्यों दे रहा था कि ट्रिकी को परमानेंट यानी अस्थायी मेहमान के रूप में रख लिया जाए, यानी ट्रिकी को वहीं रहने दिया जाए, हॉस्पिटल में जाने न दिया जाए। उसका रीजन क्या था? उसके लिए चार ऑप्शन है। पहला ऑप्शन है because he loved Tricki, क्योंकि वो ट्रिकी को प्यार करते थे। दूसरा है thought Mrs Pumphrey would not take good care of him, उनको लगता था कि पंफरे जो हैं, जो मालकिन है उस ट्रिकी की, वो उसकी देखभाल नहीं कर पाएंगे। या फिर आंसर नंबर सी पर हम बात कर सकते हैं, they would lose all the luxurious like egg wine and brandy, या फिर डी ऑल ऑफ these. ये जो सी है इसका मतलब है कि वो खो देंगे या उनके पास से चला जाएगा वो सभी सुख सुविधा जिसमें अंडे थे, वाइन यानी शराब थी, ब्रांडी थी। तो जो इसका करेक्ट ऑप्शन है आप अच्छे समझ पा रहे हैं, इसका सही ऑप्शन क्या है, सी। वो ट्रिकी को मेहमान की तरह से रखना चाहते थे क्योंकि वो इन सुख सुविधाओं को खोना नहीं चाहते थे, है ना। I hope कि आपको क्लियर हो गया होगा। क्वेश्चन नंबर 17 की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर 17 यहाँ पे दिया हुआ है, what was the name of the shop above which Anil lived. ये बहुत ईजी है, बहुत ज़्यादा आसान, बट कंफ्यूजन कर सकता है, है ना। एक बार ध्यान से ऑप्शन को देखेंगे <coughs> और आप, अ, अर्थ समझ पा रहे होंगे। कह रहा है कि नाम क्या था दुकान का जिसके ऊपर जो है अनिल रहता था, है ना। इसका सही ऑप्शन क्या है, लड्डू स्वीट शॉप, या फिर जामुन स्वीट शॉप, या फिर जुमना स्वीट शॉप, और यहाँ रसगुल्ला स्वीट शॉप। इसका एक्चुअल जो करेक्ट आंसर है वो सी है, है ना, जुमना स्वीट शॉप। लेकिन देखिए यहाँ पर एक कंफ्यूजन हो सकता है, जब आप पेपर देने जाएंगे तो थोड़ी सी घबराहट की वजह से आप आंसर बी या सी में कंफ्यूज हो सकते हैं। स्पेलिंग ध्यान से देखेंगे, ये जामुन लिखा है और ये जुमना लिखा है। करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। क्लियर हो गई बात, ठीक। यानी छोटे-छोटे पार्ट पर भी आपको ध्यान देना पड़ेगा। बोर्ड एग्जाम जो 2024 है वो बच्चों से ये उम्मीद कर रहा है कि वो प्रत्येक चैप्टर को बिल्कुल डिटेल में पढ़े हों, तभी वो आंसर दे पाएंगे। अगर आपने बिल्कुल, अ, कहानी के डिटेल को अपने दिमाग में फिट नहीं किया हुआ है तो आप आंसर देने में मतलब कैपेबल नहीं होंगे, दिक्कत आएगी आपको, है ना। क्वेश्चन नंबर 18 की अभी बात करते हैं। यहाँ लिखा है <coughs> where was the theatrical company shop situated. कह रहा है कि जो थिएट्रिकल कंपनी थी उसकी दुकान कहाँ थी, कहाँ सिचुएटेड थी, ठीक है। यहाँ पर हम चार ऑप्शन फिर देख पा रहे हैं। पहला है ड्यूरी लेन, ये नाम है सड़क का लंदन की, Drury Lane, Drury Lane and Drury Lane. Actually यहाँ जो मिस्टेक हुआ है दोस्तों वो ये है कि question number, uh, sorry option number जो डी है वो बिल्कुल नहीं हो सकता क्योंकि इसकी स्पेलिंग गलत है, ठीक। सी भी नहीं हो सकता क्योंकि यहाँ भी स्पेलिंग मिस्टेक है। ए बिल्कुल भी नहीं है, तो करेक्ट ऑप्शन कौन सा हो जाता है, बी। तो इसका जो सही ऑप्शन है वो क्या है, बी।
ठीक, तो ये भी डिटेल आप याद रखेंगे। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 19, बस दो क्वेश्चन और डिस्कस करने को रह गए हैं। क्वेश्चन नंबर 19 जो दिया हुआ है वो कह रहा है how much was the necklace actually worth. कह रहा है जो नेकलेस था उसका वास्तव में प्राइस कितना था। जो फ्रोस्टर थी मटिल्डा की फ्रेंड, उनके नेकलेस का वास्तव में दाम कितना था, मूल्य कितना था, ये क्वेश्चन पूछ रहा है। चालीस हजार फ्रेंच, तीस हजार या फिर सॉरी छत्तीस हजार या फिर पाँच सौ या फिर नन ऑफ the above. इनमें से बिल्कुल आप अच्छे जानते हैं करेक्ट ऑप्शन क्या है, सी। क्वेश्चन को समझने के बाद ही आंसर दीजिएगा पेपर में, नहीं तो फिर मिस्टेक हो सकती है। ये क्वेश्चन कह रहा है कि एक्चुअल वर्थ कितना था, ठीक ना, आप संख्याओं को लेकर के कंफ्यूज नहीं होंगे, इसका सही ऑप्शन हो जाएगा सी, है ना, पाँच सौ रुपये उसका एक्चुअल वर्थ था, एक्चुअल प्राइस थी। ठीक है, लास्ट क्वेश्चन हम डिस्कस करने वाले हैं और अभी तक अगर आप वीडियो पे बने हुए हैं तो मैं ये कह सकता हूँ कि आप बोर्ड एग्जाम को लेकर के बिल्कुल सीरियस हैं और अच्छे से पढ़ने की कोशिश कर रहे हैं। आई होप कि जो भी आपके मन में एक जो सेटअप आप तैयार करके रखे हुए हैं कि इतने नंबर हम गेन कर पाएंगे, वो डिजायर आपकी फुलफिल हो। फिलहाल लास्ट क्वेश्चन हम डिस्कस करते हैं। तो यहाँ फिर चार ऑप्शन दिए गए हैं आपके सामने और क्वेश्चन फिर सप्लीमेंट्री से है। Why is the meaning, uh, what is the meaning of the word envious? Envious का मीनिंग क्या है? देखिए ये बहुत सिंपल चीज है, कई बार हम पढ़ चुके हैं। इसका सही ऑप्शन हो जाएगा <coughs> ए, बी नहीं, सी नहीं, डी नहीं, इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ए। इनवियस का मतलब होता है ईर्ष्या करना, जलन रखना, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ए। आई होप कि ये बात आपको क्लियर हो गई होगी। अगर अभी तक आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो निश्चित रूप से आप बोर्ड एग्जाम में अच्छा गेन करने वाले हैं। और दूसरी चीज़ मैं ये बता दूं कि ये जो 20 क्वेश्चन का ये जो सीरीज है वो लगातार चलता रहेगा, बशर्ते आप सपोर्ट करते रहेंगे तब। अगर आप सपोर्ट करते रहेंगे तो मैं ये वीडियो लाता रहूँगा, बनाता रहूँगा और आपकी हेल्प होती रहेगी और बोर्ड एग्जाम में आप अच्छे नंबर गेन कर पाएंगे। आई होप कि सारे बातें क्लियर हो गई होंगी। फिर भी कोई डाउट रह गया हो तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताएंगे। साथ ही साथ जो क्वेश्चन नंबर 5 है उसका आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर आप बताइएगा कि उसका सही आंसर क्या होगा। Thanks for watching this video. मिलते हैं फिर एक नई वीडियो में, फिर एक नए डिटेल के साथ, फिर 20 क्वेश्चन का एक सीरीज के साथ। और आज की वीडियो में बस इतना ही। जय हिंद, नमस्कार, वंदे मातरम।